Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे healthy chicken soup की रेसिपी। ये chicken soup हेल्दी तो है ही, लेकिन बहुत ही आसान सी रेसिपी के साथ ये बहुत ही टेस्टी soup बनकर तैयार हो जाता है। इसके बहुत से हेल्थ बेनिफिट्स हैं, जैसे कि ये इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है और अगर गले की खराश है तो गले की खराश में राहत देता है और अगर आप डाइट को फॉलो करते हैं तो वेट लॉस में भी ये soup आपको बहुत मदद करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इस soup को बनाने के लिए हमने प्रेशर कुकर में दो टेबलस्पून तेल गरम कर लिया है और इसमें खड़े मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि हाफ़ टी स्पून काली मिर्च, एक टीस्पून जीरा, डेढ़ इंच का दालचीनी का टुकड़ा और दो हरी इलायची। जीरे को तेल में कुछ सेकंड्स के लिए चटकने देंगे और इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज। तो हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की प्याज को इस तरह से स्लाइसिस में काट लिया है और गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे, प्याज को थोड़ा सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। तो दो से तीन मिनट के बाद आप देखेंगे कि प्याज थोड़ी सॉफ्ट होने लगी है। तो इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च, अदरक और लहसुन। तो हमने यहाँ पर एक टेबलस्पून जितना लहसुन लिया है और लहसुन को हमने स्लाइसिस में काट लिया है। चार छोटी हरी मिर्च को भी हमने रफली चॉप कर लिया है और इसी के साथ हमने दो इंच के अदरक के टुकड़े को छील कर इस तरह स्लाइसिस में कट कर लिया है। आप यहाँ पर हरी मिर्च की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अभी हम इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक प्याज का कलर लाइट गोल्डन ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि प्याज का कलर हल्का सुनहरा होने लगा है। तो इतना ही हम इसे फ्राई करेंगे और इस स्टेज पर हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। तो इस soup को बनाने के लिए हो सके तो आप बोन्स के साथ वाला, यानी कि हड्डियों के साथ वाले चिकन का इस्तेमाल कीजिएगा। तो हमने यहाँ पर 200 ग्राम हड्डियों वाला चिकन लिया है। हड्डियों वाले चिकन के भी अपने हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। तो अब हम चिकन को इसका कलर थोड़ा चेंज ना होने लगे तब तक तेल में थोड़ा फ्राई कर लेंगे। तो तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई करने के बाद आप देखेंगे कि चिकन का कलर ऑफ वाइट होने लगा है। तो इस स्टेज पर हम इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर आप स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दें या तो फिर एक टीस्पून भर के नमक ऐड कर सकते हैं। और इसी के साथ ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर और ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर। और इसे अच्छे से मिला लेंगे और हल्दी का कच्चापन दूर होने तक हम चिकन को लो फ्लेम पर कुछ देर तक और भुनेंगे।
तो मसालों का कच्चापन दूर होने तक हमें इसे अच्छे से भून लेना है। तो पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर भूनने के बाद हम इसमें soup के लिए पानी ऐड करेंगे। तो जितनी हमने चिकन ली है उसका पाँच गुना पानी इसमें ऐड करेंगे। तो 200 ग्राम चिकन के लिए एक लीटर पानी हमने इसमें ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो इस soup को हम जितना पकाएंगे उतने ही चिकन के न्यूट्रिएंट्स soup में रिलीज़ होंगे। तो चिकन के गल जाने तक हम इसे पकाएंगे। तो प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे 15 मिनट के लिए पकने देंगे। और गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसके प्रेशर को खुद से रिलीज़ होने देंगे और लीड को खोल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया हमारा chicken soup बनकर तैयार हुआ है। तो देखा आपने कैसे झटपट super tasty super healthy soup बनकर तैयार हुआ है। और अब हम इसे सर्व करेंगे। इस soup को सर्व करते वक्त आप इसे छान कर भी ऐड कर सकते हैं ताकि हमने इसमें जो अदरक लहसुन वगैरह ऐड किए हैं वो मुंह में ना आए, या फिर ऐसे ही सर्व कर लें। तो आपने देखा कि कुछ बेसिक इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करके बहुत बढ़िया chicken soup बनकर तैयार होता है। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही सिंपल और हेल्दी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।